Namaskar Doston, कहा जाता है कि मजदूर की मजदूरी उसका पसीना सूखने से पहले ही दे देनी चाहिए, लेकिन शायद भारतीय जनता पार्टी इस बात से इत्तेफाक नहीं रखती है। दरअसल Rajasthan की Bharatpur Lok Sabha seat से एक चौंकाने वाला मामला सामने आया है। दरअसल भरतपुर में मजदूरों ने सीएम bhajan lal sharma के रोड शो के बाद आरोप लगाया है कि भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने उनसे झंडे उठवाए अपने, लेकिन पैसा नहीं दिया, कोई भुगतान नहीं किया। रैली खत्म होते ही ठेकेदार भी गायब हो गया। हैरानी की बात तो यह है दोस्तों कि कुछ news वेबसाइट्स ने यह खबर छापी थी, लेकिन थोड़ी ही देर बाद यह खबर और इससे लेकर जो भी ट्वीट्स किए गए थे वो डिलीट कर दिए गए। इस खबर के सामने आते ही भाजपा के तीन कारनामों की पोल खुली है। पहली तो ये कि भारतीय जनता पार्टी अपनी रैलियों में किराए पर भीड़ बुला रही है। दूसरा ये कि किराए पर बुलाए गए मजदूरों की मेहनत का पैसा भी नहीं दिया जा रहा है। और तीसरा और सबसे बड़ी बात ये दोस्तों कि ये खबर भी WEBSITE से, मीडिया से हटाई जा रही है। असल में दोस्तों Bharatpur Lok Sabha seat पर सीधा मुकाबला BJP और कांग्रेस के बीच में है। मुख्यमंत्री bhajan lal sharma का ये गृह जिला है होने की वजह से भी ये सीट जो है बेहद खास मानी जाती है। इस सीट को जीतने के लिए bhajan lal sharma हर कोशिश कर रहे हैं। वो दो दिवसीय दौरे पर गए हुए थे और उन्होंने BJP प्रत्याशी Ramswaroop Koli के समर्थन में यहाँ पर रोड शो किया था। लेकिन रोड शो खत्म होने के बाद बहुत सारे ऐसे लोग सामने आ गए जो ठेकेदार को ढूंढ रहे थे, लेकिन ठेकेदार कहाँ था किसी को नहीं पता। रैली के बाद ठेकेदार को तलाश कर रहे मजदूरों ने आरोप लगाया कि हम शहर में सुबह के वक्त रोजाना मजदूरी की तलाश करने आते हैं। आज सुबह एक ठेकेदार हमारे पास आया और उसने कहा कि BJP की रैली में शामिल होना है, हर व्यक्ति को चार सौ रुपए देने का वादा किया गया। हम पूरा दिन BJP की रैली में पार्टी के झंडे लेकर शामिल रहे और अपनी मजदूरी की, लेकिन रैली खत्म होने के बाद ठेकेदार फरार हो गया और हमें मजदूरी नहीं दी गई। दोस्तों इस खबर के सामने आते ही कई WEBSITE से इसे छापा था, इसे चलाया था, लेकिन फिर अचानक ही इसे डिलीट भी कर दिया गया। ये देखिए, फैक्ट चेकर मोहम्मद जुबैर ने इसे ट्वीट किया है, उन्होंने लिखा है और सवाल भी पूछा है कि आखिर इस खबर को डिलीट क्यों किया गया है। सोचने वाली बात यह है दोस्तों कि क्या Rajasthan में भाजपा के इतने बुरे दिन आ गए हैं कि रैली में शामिल होने के लिए लोग भी नहीं मिल रहे हैं। एक रैली के लिए झूठे वादे करके मजदूरों को बुलाना पड़ रहा है। अब लोग कह रहे हैं कि किसी गरीब के पैसे मारना पाप होता है और भाजपा ने ये पाप किया है, ये पाप कर रही है। ये लोग हर दिन काम करके चार पैसे कमाते हैं, इनके पैसे न देकर भाजपा के ठेकेदार ने बहुत गलत किया है। लोग तो ये भी कह रहे हैं दोस्तों कि वादे करके भूल जाना भारतीय जनता पार्टी की पुरानी आदत है। कुछ साल पहले पीएम मोदी ने भी कुछ वादे किए थे, जैसे दो करोड़ रोजगार का वादा, किसानों की आय दोगुनी करने का वादा, पंद्रह पंद्रह लाख अकाउंट में डालने का वादा, लेकिन सत्ता में आने के बाद ये सारे वादे किनारे चले गए। क्या ऐसे ही झूठे वादे भाजपा जनता से वोट लेने के लिए करती है? और यही खेल इन गरीब मजदूरों के साथ भी खेला जा रहा है। आपको क्या लगता है? अपनी राय में कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है फरीन अंसारी। आप रहे स्वस्थ मस्त, बस यही है दुआ हमारी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।